vande bharat train का इंतजार कर रहे लोगों के लिए बड़ी अच्छी खबर है। शीघ्र ही आप सब इस ट्रेन के सफ़र का मजा ले सकेंगे। फिलहाल इसका ट्रायल चल रहा है। इस ट्रेन के परिचालन से पटना से Ranchi का सफ़र करने वाले यात्रियों को ही नहीं बल्कि पटना और गया की यात्रा करने वाले यात्री भी लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। सोमवार को vande bharat train ट्रायल पूरा कर लिया गया। यह ट्रेन सुबह छह बजकर पचपन मिनट पर पटना से चलकर आठ बजकर बीस मिनट पर गया जंक्शन पहुंची। पटना से गया की दूरी इस ट्रेन ने सिर्फ एक घंटे पच्चीस मिनट में ही पूरी कर ली। अभी तक पटना गया या गया से पटना का सफ़र पूरा करने में करीब तीन घंटे का समय लगता था। इसके बाद vande bharat train सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर गया से Ranchi के लिए रवाना हुई और दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट पर यह ट्रेन Ranchi पहुंच गई। दरअसल सोमवार को पटना से Ranchi के बीच vande bharat train का ट्रायल पूरा कर लिया गया। यह ट्रेन पटना से सुबह छह बजकर पचपन मिनट पर चली और Ranchi दोपहर एक बजे पहुंचनी थी, लेकिन यह ट्रेन समय से पहले ही दोपहर बारह बजकर बीस मिनट पर ही Ranchi पहुंच गई। रेलवे सूत्रों का कहना है कि पटना से Ranchi की दूरी महज छः घंटे पाँच मिनट में यह ट्रेन तय करेगी, जबकि गया से Ranchi जाने में तकरीबन चार घंटा तीस मिनट का समय लगेगा। इससे पूर्व गया से Ranchi जाने के लिए न्यूनतम छः घंटे का समय लगता था, लेकिन vande bharat train के परिचालन से अब लोगों के समय में बचत आएगी। साथ ही पटना से गया तक जाने में सिर्फ एक घंटा पच्चीस मिनट लगेगा। पटना स्टेशन से खुलने के बाद यह ट्रेन जहानाबाद, इसके बाद गया में रुकी। गया से खुलने के बाद यह ट्रेन फिर कोडरमा, हजारीबाग टाउन, बरकाकाना, मेसरा स्टेशन होते हुए Ranchi पहुंचेगी। उसी तरह Ranchi से यह ट्रेन खुलते हुए मेसरा, बरकाकाना, हजारीबाग टाउन, कोडरमा, गया और जहानाबाद स्टेशन होते हुए पटना पहुंचेगी। रेलवे सूत्रों के अनुसार पटना से यह ट्रेन सुबह छह बजकर पचपन मिनट में ही खुलेगी। आठ बजकर बीस मिनट पर गया स्टेशन, एक बजे Ranchi पहुंचेगी। वहीं Ranchi रेलवे स्टेशन से यह ट्रेन दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर खुलेगी और शाम सात बजे गया और रात आठ बजकर पच्चीस मिनट पर पटना जंक्शन पहुंचेगी। vande bharat train की स्पीड 100 से 130 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ऊपर होगी। हालांकि कई रूटों पर इसकी रफ्तार 180 किलोमीटर प्रति घंटा है। तकरीबन 6 घंटा 5 मिनट में पटना से यह ट्रेन Ranchi पहुंचेगी। वहीं गया रेलवे स्टेशन से बात करें तो गया से Ranchi जाने में सिर्फ चार घंटा तीस मिनट का समय लगेगा।
इसका किराया अभी तय नहीं किया गया है। इस ट्रेन का शेड्यूल फिक्स होते ही इसका किराया भी तय कर लिया जाएगा। इस ट्रेन के परिचालन से लोगों के समय में काफ़ी बचत होगी।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।